नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Study Glows पर। कल हमने एक लेक्चर लिया था, मद्रास हाईकोर्ट के द्वारा एक जजमेंट दिया गया था, जिसमें कहा गया कि हम लोग चाइल्ड पोर्नोग्राफी जो है इसको किसी भी कंडीशन में रोक नहीं पा रहे हैं क्योंकि हमारे पास में ऐसे लॉज नहीं है। आज हम लोग लेक्चर ले रहे हैं कि क्या वाकई में जो पोर्नोग्राफी है वो आपके दिमाग को बंद कर देती है, क्या ये एक Moral Panic है? रिसेंटली 25 जनवरी को ही ये एक न्यूज़पेपर के अंदर पब्लिश होता है और उसके बेसिस पर आज हम लोग ये देखने वाले हैं कि रिसर्च पेपर जो है, स्टडीज वो क्या कहती हैं, क्या वाकई में आपका दिमाग जो है वो बंद हो जाता है। देखिए, आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं, जब से मैंने सेशन लेना शुरू किया है तब से ही मैं कह रहा हूं कि कहीं ना कहीं इसका असर जो है वो साइकोलॉजिकली आपका, आपके ब्रेन के ऊपर पड़ता है। आज ये चीज साबित हो जाएगी क्योंकि ये न्यूज़पेपर या फिर हम लोग कहें रिसर्च पेपर जो है वो बेसिकली इस चीज को इंक्लूड कर रहा है कि वाकई में ऐसा होता है। तो जो शब्द मैं पहले कहता था आज वो रिसर्च पेपर के अंदर भी लिखे हुए आज आप लोगों को मिलेंगे। तो शुरुआत करते हैं कि आखिरकार ये Moral Panic क्या होता है, क्या आपका दिमाग वाकई में रैप हो जाता है। आप लोगों ने चॉकलेट देखी होगी, चॉकलेट बड़ी स्वादिष्ट होती है, लेकिन उसका स्वाद आप तब तक नहीं ले पाते जब तक कि उसका रैपर हटा नहीं देते हैं, और जैसे ही रैपर हटता है तब आप लोग चॉकलेट को खा पाते हैं। तो ऐसे ही अगर हमारे दिमाग को रैप कर दिया जाए पोर्नोग्राफी से, तो हमारे दिमाग की जो क्षमताएं हैं, एफिशिएंसी है, वो कभी भी लोगों के सामने नहीं आ पाती है, क्योंकि हमारा दिमाग वो सोचने के अंदर सक्षम नहीं हो पाता है जो उसको सोचना चाहिए, क्योंकि जो सारे डायमेंशंस थे वो तो पोर्नोग्राफी ने क्लोज कर दिए हैं। अब हमारे पास में सोचने के कई ऑप्शन जो है वो बंद हो जाते हैं, हमारा जो सोचने का नजरिया है वो बदल जाता है। तो आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं, जैसे मैंने कई बार कहा है कि मंदिर वगैरह में जाते हैं, वहां पर जैसे आंख बंद करते हैं सामने से वीडियोस निकलना शुरू हो जाते हैं, है ना, अडल्ट वीडियोस वगैरह। तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि वुमेन्स को ऑब्जेक्टिफाई करना शुरू करते हैं या मेंस को भी ऑब्जेक्टिफाई करना शुरू करते हैं। चलिए आज हम लोग देखते हैं कि Moral Panic आखिरकार क्या होता है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे और माइंड को रैप कैसे कर देती है पोर्नोग्राफी, ये सीखेंगे। 75 डेज का हार्ड चैलेंज आप लोगों के लिए लाया गया है, जिसमें आप लोग पॉर्न Addiction से कैसे बाहर निकल सकते हैं। मुझे पता है कि ये हमारे कल्चर का हिस्सा नहीं है, तो मुझे बताइए जब हमारे कल्चर का हिस्सा है ही नहीं तो फिर आज हर भारतीय युवा 10 में से 9 व्यक्ति आज इस जंजाल के अंदर क्यों फंसे हुए हैं? अगर हमारे कल्चर का हिस्सा है ही नहीं तो फिर दूर करो इसको, फिर क्यों हिस्सा बना रखा है? लेकिन हिस्सा बन चुका है ना आज, इसलिए आप लोग इस चीज को एक्सेप्ट भी नहीं करते हैं। मैं आप लोगों के सामने खुले मंच पर यह कहता हूं कि 10 में से 9 व्यक्ति जो कि ट्रैप के अंदर फंसे हुए हैं, और उन 9 में से केवल एक व्यक्ति ऐसा होता है जो कि Addiction को एक्सेप्ट करता है, बाकी तो डिनाई कर देते हैं, नहीं हमें तो कोई Addiction नहीं है।
लेकिन जब रिजल्ट्स के तौर पर दिखते हैं कि वो अपने जीवन में कुछ बेहतर नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर बाद में जाके जब समय बीत जाता है तब उनको याद आता है कि यार वो समय बहुत अच्छा था हमारे लिए, लेकिन हम इस Addiction के अंदर फंसे हुए थे। तो आप हमारे 75 डेज हार्ड चैलेंज के साथ में जुड़ सकते हैं। मैं आप लोगों से वादा करता हूं कि कम से कम आपकी will power जो है वो इतनी तो हो जाएगी कि आप जीवन में जो भी चाहेंगे वो मिलेगा आप लोगों को। लेकिन इस चैलेंज को कंप्लीट करने के बाद 75 टेक्निक्स आप लोग को बताई जा रही है कि आप लोग इस Addiction से कैसे बाहर निकल सकते हैं। रिसर्च पेपर के बेसिस पर मैं आप लोगों से बात करता हूं कि वाकई में जो लोग इससे बाहर निकले हैं उन्होंने कौन से तरीके अपनाए हैं। 75 चैलेंजेस आप लोगों को मैं देता हूं। कोड यूज करना है चैलेंज, जिससे आप लोगों को डिस्काउंटेड प्राइस के अंदर ये अवेलेबल होगा और जब से आप लोग ज्वाइन करेंगे तब से ही आपका ये चैलेंज भी शुरू हो जाएगा। देखिए, सबसे पहले बहुत लंबा समय अरसा जो है वो हो चुका है पोर्नोग्राफी को। जो विकसित देश है, यूरोपियन जो कंट्रीज हैं, अमेरिका, कनाडा है ना, मैक्सिको वगैरह, वहां पर ये चीज बहुत पुरानी हो चुकी है। उन लोगों को सारी बातें समझ में आ चुकी है। कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि स्पेन वगैरह है या फिर कोई डेवलप्ड कोई नेशंस है, वहां पर आप लोगों ने कुछ देखा होगा कि बीचेस के ऊपर आप लोग खुले तौर पर है ना, गर्ल्स वगैरह को या फिर उनके वीयरिंग जो कपड़े वो वगैरह पहनते हैं, आप सोचते हैं कि यार वो इस कल्चर में कैसे ढल गए हैं। बेसिकली वो सब इन चीजों से अलग हो चुके हैं। मतलब कहते हैं कि हम किसी काम को करके छोड़ चुके हैं तब जाकर ये स्थिति आती है। तो बेसिकली भारत किस फेज से गुजर रहा है? भारत जो है वो वेस्टर्न कल्चर को एडॉप्ट तो कर रहा है, लेकिन उसके जो नेगेटिव अप्रोच है वो हमारे पास में आ रहे हैं, पॉजिटिव जो है वो हमारे पास में नहीं आ रहे हैं। नेगेटिव में से एक हमारे पास में है और वो है पोर्नोग्राफी। और इससे आज का जो यूथ है वो बहुत अच्छी तरीके से इस ट्रैप के अंदर फंस चुका है। मैं आपको रियलिटी बता रहा हूं, आप इस चीज को एक्सेप्ट करें या ना करें। जैसे कल मैंने पढ़ाया था, 10 में से 9 लोग जो है ना वो इस ट्रैप के अंदर है, लेकिन स्वीकार नहीं करते हैं, है ना। चलिए, तो बेसिकली आपको लेकर एक बहुत बड़ा हेल्थ क्राइसिस जो है वो आना शुरू हो जाता है, है ना। हेल्थ क्राइसिस मतलब आप अपने हेल्थ के प्रति अवेयरनेस नहीं होते हैं। आप जब भी हेल्थ के बारे में सोचते हैं तो आपका प्लान धीरे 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 खत्म होने लगता है। आपने सोचा कि कल से मैं जो है वो जिम ज्वाइन करूंगा, कल से मैं ये काम करूंगा, और वो आपका कल कभी आता ही नहीं है। वो इसलिए नहीं आ पाता क्योंकि मेंटल जो है वो टफनेस आपके अंदर नहीं आ पाती है, जिसके बेसिस पर आप लोग डिसीजन लेते हैं। शुरुआत करते हैं, सुनिएगा। I have made a career out of understanding pornography use and its effects, publishing dozens of scientific studies on the topic. मतलब बेसिकली ये ऑथर जो है ना वो ये कह रहे हैं, बेसिक एक प्रोफेसर हैं, वो ये कह रहे हैं कि मैं जो है वो करियर तभी बना पाया जब मैं इससे बाहर निकला। जब मैं इसके अंदर था तब मुझे कोई भी करियर ऑप्शन जो है वो दिखाई नहीं दे रहा था। पॉर्न is bad और पॉर्न is good. मतलब कई बार स्टूडेंट्स ये भी कहते हैं कि सर ये तो अच्छी बात है, कोई बुरी बात थोड़ी ना है। हाँ, मैं कहता हूं कि जनरलाइज वे के अंदर ये ठीक होता है। कहते हैं कि शराब पीना भी अपने आप में अच्छा होता है, लेकिन वो एक लिमिटेड के अंदर होता है। लेकिन जब आप उसके आदी हो जाते हैं, Addiction के अंदर फंसते हैं, तब वो बहुत खतरनाक होता है।
तो जनरलाइज तो हमने रखा ही नहीं ना इसको। हमने तो क्या किया, इसको Addiction के तौर पर ले लिया है। हमारे गैजेट्स के अंदर, हमारे जो मोबाइल फोन्स हैं उनके अंदर देखिए आप लोग भरे पड़े हैं कंटेंट। कल जैसे मैंने आप लोग को बताया कि एडवर्टीजमेंट मैं ही देख रहा था और वहां पर ऐसा एक, एक जो है वो वीडियो शो होने लगा एडवर्टीजमेंट के तौर पर, जिसको मोबाइल बंद करना पड़ा तब जाके वो एडवर्टीज, एडवर्टीजमेंट बंद हुआ, है ना। तो बेसिकली हम जिस कंडीशन के अंदर है हम इसको बैड ही काउंट करेंगे, क्योंकि अगर हम लोग जनरलाइज वे के अंदर होते तब तो हम लोग फिर भी सोचते, लेकिन हम लोग Addiction के अंदर हैं, बहुत सारे लोग Addiction के अंदर हैं, तो वो जो है उसको हम लोग, आ, बैड जो इफेक्ट है इसके अंदर ही सोचेंगे, है ना, इसमें काउंट करेंगे। तो pornography leads to Addiction and mental health problems, है ना। ये आपकी क्या करती है, दिमाग को रैप करती है। किस तरीके से? Damage the brain, results in violence against women. मतलब बेसिकली क्या होता है कि जब आप लोग Addiction के अंदर होते हैं तो आपका देखने का नजरिया बदल जाता है महिलाओं के प्रति, खास तौर पर आप काफी ज्यादा वायलेंट हो जाते हैं। जब आपको मौका मिलता है तो आप अपना वायलेंस जो है वो जाहिर करते हैं। तो ये कह रहा है कि बेसिकली कई हेल्थ प्रॉब्लम्स होती है, ये आपके दिमाग को डैमेज करता है, महिलाओं के प्रति वायलेंस एक क्रिएट करना शुरू कर देता है ना चाहते हुए भी, and drives epidemics of sexual dysfunction. जो सेक्सुअल डिसफंक्शंस हैं वो कहीं ना कहीं अराइज होना शुरू होते हैं। The science does not currently support these claims, मतलब साइंस इसको सपोर्ट नहीं करती है, लेकिन प्रैक्टिकल जब हम लोग देखते हैं लाइफ के अंदर तो हम लोग को वहां पर ये चीजें दिखाई देती हैं कि वास्तव में है। इसको ही हम लोग कहते हैं कि जो माइंड है वो रैप हो रहा है, है ना। जो हेल्थ प्रॉब्लम्स हमको होती है, खासतौर पर मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम, इससे हमारा ब्रेन जो है वो रैप होने की कोशिश करता है और रैप हो जाता है, ताकि हम लोग जो सोचना चाहते हैं वो भी नहीं सोच पाते हैं। कई बार कहते हैं ना हमारे प्लान्स फेल हो रहे हैं, हमारे हमको क्लियर थिंकिंग जो है वो नहीं मिल रही है। वो इसलिए नहीं मिल पाती कि दिमाग जो है वो जाम हो चुका है आपका, आपका बिहेवियर जो है वो काफी हद तक चेंज हो चुका है। The scientific and psychiatric communities do not currently consider excessive pornography use to be an addictive disorder. मतलब बेसिकली साइंटिफिक और साइकेट्रिक कम्युनिटीज जो है वो इस चीज को कंसिडर नहीं करती है वर्तमान के अंदर कि एक्सेसिव पोर्नोग्राफी जो है वो एक एडिक्टिव डिसऑर्डर के तौर पर है, है ना। Most people who view pornography do not feel addicted और आउट ऑफ कंट्रोल। मतलब मोस्ट ऑफ पीपल, जिसके मैंने बा-, बार-बार आप लोगों से कहा है कि आप लोग देखते जरूर हैं पोर्नोग्राफी को, लेकिन एक्सेप्ट नहीं करते हैं। अब रिसर्च पेपर में ये लिखा हुआ है तो इसको तो एक्सेप्ट कर लीजिए। यहां पर लिखा हुआ है कि most of people who view pornography, जो देखते हैं पोर्नोग्राफी को, do not feel addicted, वो एडिक्टेड फील करते ही नहीं है, है ना। और आउट ऑफ कंट्रोल, कि हम लोग आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके हैं, ठीक है, क्योंकि खुद के बारे में कोई भी नेगेटिव सुनना नहीं चाहता है। It should come as no surprise then that people who view pornography frequently may have subtle differences in their brains when compared to people who never view it. मतलब जिन्होंने पोर्नोग्राफी नहीं देखी है उनके साथ में अगर कंपैरिजन किया जाता है तो आपका दिमाग कहीं ना कहीं रैप हो जाता है। रैप होने का मतलब है कि आपको हेल्थ प्रॉब्लम जो है वो होना शुरू होती है। आप किसी से बात करते हैं तो आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता है, लो एनर्जी आप फील करते हैं, आपके अंदर क्लियर थिंकिंग नहीं होती है, आपके डिसीजन पावर जो है वो बड़े कमजोर हो जाते हैं। इस चीज को लेकर ये कई रिजल्ट जो है वो सामने देखने को मिलते हैं, ठीक है। Pornography flourishing in the internet era, so to have podcast, streaming television and digitalized music, it is nature for parents, educators and policy maker to concern about children's, uh, exposure to sexual media. मतलब बेसिकली कहीं ना कहीं कल की बात वापस से रिपीट हो रही है कि हमारी Society या Society के अंदर रहने वाले जो लोग हैं उनकी भी एक रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है इस चीज को लेकर कि वो इस चीज के लिए कदम उठाएँ, है ना। तो एक सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो भी इसके तहत सामने निकल कर आती है। What is needed is real support for science seeking to understand how all media is affecting people and a, uh, willingness to understand the science before, uh, before making regulatory and policy changes. मतलब कहीं ना कहीं जो है वो पॉलिसीज को चेंज करने की जरूरत है। जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि कल परसों की बात है, मैं खुद मोबाइल के ऊपर, अ, एक, अ, एप्लीकेशन को यूज कर रहा था और एप्लीकेशन को जैसे ही मैं उस प्रोसेस करने लगा तो वहाँ पर कुछ वीडियोस ऐसे आने लगे, है ना। फैमिली मेंबर पास में बैठे थे, मुझे मोबाइल फोन को बंद करना पड़ा कि यार ये क्या आ गया यहाँ पे। तो ऐसे ऐसे ऐड जो है वो आते हैं और इसको लेकर हमारे कंट्री के अंदर कोई भी पॉलिसी जो है वो नहीं है। ये बेसिकली रिसर्च पेपर जो पब्लिश हुआ है उसके बारे में लिखा हुआ है, ठीक है। और लिखा है कि he is also an investigator in the centre on alcohol substance use and addiction. उस डिपार्टमेंट के तहत काम करते हैं और उनके द्वारा ही ये रिसर्च जो है वो किया गया है। तो कम से कम अब तो आप लोग स्वीकार करेंगे कि कोई भी अगर आप लोग, अ, पोर्नोग्राफी को देख रहे हैं तो वो धीरे-धीरे Addiction के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है ना, और वो आपके माइंड को रैप करने लगता है। अच्छा, एक पहले एक वर्ड था, पहले एक वर्ड जो है वो हमने यूज किया था, उस चीज को, उस वर्ड को जो है उसको हमने अच्छे से क्लैरिफाई नहीं किया है। क्या नाम था? Moral Panic. वैसे तो रिलेट इसी से करता है, है ना, रैपिंग, है ना, रैपिंग और ब्रेन इससे रिलेट करता है। Moral Panic क्या होता है? Moral Panic ये होता है कि हम लोग एथिकली जो है किसी चीज को छोड़ना चाहते हैं लेकिन वो हमसे चीज छूटती नहीं है, या हम लोग जो चीज करना चाहते हैं जो कि बहुत एथिकल चीज है, जब हम लोग उसको कर नहीं पाते हैं तो एक पैनिक शुरू हो जाता है, एक ट्रिगर जो है वो शुरू हो जाता है कि यार ये करना चाहिए था, ये करना चाहिए था, हो नहीं रहा है, और वो बॉदरेशन जो है वो हमारे दिमाग में घूमता रहता है। इसी को ही हम लोग Moral Panic कहते हैं, ठीक है। तो वाकई में अगर आप लोग इससे बाहर निकलना चाहते हो 75 डेज हार्ड चैलेंज को जरूर एक्सेप्ट कीजिए। मैं अभी भी कह रहा हूँ, जब समय निकल जाएगा उसके बाद में कुछ भी नहीं हो पाएगा। अभी हम लोग लगभग लगभग मिडिल फेज के अंदर पहुँच चुके हैं, 32 डेज हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। लेकिन जब आप लोग ज्वाइन करेंगे तब से ही आपका ये चैलेंज शुरू हो जाएगा, पहले दिन से ही। लगातार आप लोग वीडियोस देखते जाएँगे और रूल्स को फॉलो करते जाएँगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, जय हिंद।